हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. तो यहाँ पे भारत सरकार के द्वारा non-Muslim refugees को लेकर के एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया गया है, यानी कि गैर मुस्लिम शरणार्थी जो कि Afghanistan, पाकिस्तान और बांग्लादेश से हैं, वो अब भारत की नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। देश के तेरह जिलों में भारत सरकार का ये फैसला लागू हो गया है। अब देखिए, यहाँ पे ये फैसला जो है CAA यानी कि citizenship अमेंडमेंट एक्ट के तहत नहीं लिया गया है। ये फैसला सरकार को के द्वारा जो लिया गया है वो किसी और कानून के तहत लिया गया है। देश के पांच राज्यों में से इन तेरह जिलों को चुना गया है। यहाँ पे देखिए पूरा मामला क्या है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा शुक्रवार को एक notification जारी करते हुए कहा गया कि जो भी non-Muslim कम्युनिटी हैं Afghanistan, पाकिस्तान और बांग्लादेश से, यानी कि सिख, हिंदू, क्रिश्चियन, जैन और बुद्धिस्ट, वो अब भारत की नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। जिन तेरह जिलों को चुना गया है वो Gujarat, Rajasthan, Chhattisgarh, पंजाब और Haryana राज्य से है। अब यहाँ पे देखिए, क्योंकि CAA के तहत तो सरकार ने यह फैसला लिया नहीं है, सरकार ने यह फैसला लिया है citizenship एक्ट 1955 के तहत। 1955 का जो नागरिकता कानून है और 2009 में सरकार के द्वारा जो नागरिकता कानून के लिए कुछ नियम बनाए गए थे, इन दोनों के तहत अभी का ये फैसला लिया गया है। CAA के तहत फैसला इसीलिए नहीं लिया गया है क्योंकि इसके तहत पूरा जो कानून है वो अभी तक तैयार नहीं हुआ है। वैसे तो CAA के बारे में आपको पता ही होगा, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं इसके बारे में। Citizenship अमेंडमेंट एक्ट 2019 भारत का one of the most controversial act रहा है। महीनों तक इस कानून के खिलाफ प्रदर्शन हुए थे देश में। दिल्ली के शाहीन बाग में हफ्तों तक लोग धरना प्रदर्शन कर रहे थे। दिल्ली में ही 2020 के शुरुआत में फरवरी में दंगे हुए थे जिसमें कि तिरपन लोगों की जान चली गई थी। देखिए, इस कानून को लाया गया था ताकि citizenship एक्ट 1955 जो है उसमें कुछ कुछ संशोधन किए जा सके, उसको पास किए जा सके पार्लियामेंट से, ठीक है। देखिए, इसके अंदर का जो सबसे मेन प्रोविज़न था उसके तहत 31 दिसंबर 2014 से पहले जो भी लोग Afghanistan, बांग्लादेश और पाकिस्तान से भारत आए हैं, जिसमें कि हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी और क्रिश्चियन शामिल है, उनको भारत सरकार नागरिकता देगी। अब यहाँ पे इसमें मुसलमानों को ऐड नहीं किया गया था, जो कि विरोध का सबसे बड़ा कारण था। ये सब तो आपको पता ही होगा। अब देखिए, यहाँ पे भारत सरकार ने citizenship अमेंडमेंट एक्ट का इस्तेमाल नहीं किया है। ये जो भी रिसेंट फैसला लिया गया है 1955 का जो एक्ट है citizenship एक्ट, उसके अंतर्गत सेक्शन 16 में Central गवर्नमेंट को पावर मिला हुआ है इस तरीके के फैसले लेने के लिए। अब उसी का उपयोग करके केंद्र सरकार ने यहाँ पे ये फैसला लिया है। कौन-कौन लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पे तेरह डिस्ट्रिक्ट को चुना गया है, जिसमें कि आपका Gujarat से मोरबी, राजकोट, पाटन और वडोदरा शामिल है, ठीक है। Chhattisgarh से यहाँ पे दुर्ग और बालोदा बाजार शामिल है। उसके अलावा Rajasthan से आपका जालोर, उदयपुर, पाली, बाड़मेर और सिरोही शामिल है।
Haryana से आपका फरीदाबाद शामिल है और पंजाब से जलंधर। तो ये तेरह ज़िले हैं जहाँ से जो भी लोग रह रहे हैं जो कि Afghanistan, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए हुए हैं और जिन्हें Indian citizenship चाहिए वो अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई वो कैसे करेंगे? ऑनलाइन वो अप्लाई कर सकते हैं और ऑफलाइन भी कर सकते हैं। यहाँ पे इस पूरे काम की जिम्मेदारी दी गई है कलेक्टर और सेक्रेटरी को, ठीक है। उनके द्वारा जो भी एप्लीकेशन होगा उसको वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद यहाँ पे उस एप्लीकेशन को Central गवर्नमेंट को दिया जाएगा, ठीक है। Central गवर्नमेंट ये डिसाइड करेगी कि किसी पर्टिकुलर इंसान को citizenship दिया जाए या नहीं दिया जाए। ये पूरा प्रोसेस ऑनलाइन होगा, ठीक है। ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू जो है कलेक्टर और सेक्रेटरी जो वेरिफिकेशन होगा एप्लीकेशन का उसकी कॉपी भेजेंगे। और देखिए ये पहली बार नहीं है कि केंद्र सरकार के द्वारा इस तरीके का फैसला लिया गया है। 2018 में भी सरकार के द्वारा यही फैसला लिया गया था और कलेक्टर और होम सेक्रेटरीज को पावर दिया गया था कि वो एप्लीकेशन को कलेक्ट करे, उसको वेरीफाई करे। Chhattisgarh, मध्य प्रदेश, Gujarat, Rajasthan, उत्तर प्रदेश और दिल्ली, ये ऐसे राज्य थे जहां से केंद्र सरकार ने जो है इस फैसले को लागू किया था जहां पे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही था। I hope आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें अपना ओपिनियन ज़रूर बताइए। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।